अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे गोंद और बादाम का हलवा। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। इसके लिए गोंद लेंगे हम 250 ग्राम। और यह है घिसा हुआ खोपरा तो सूखा खोपरा लेंगे 100 ग्राम। और बादाम लेंगे 150 ग्राम। तो चलिए सबसे पहले अब हम एक कढ़ाई को गरम कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे घी। घी हल्का सा गरम कर लेंगे और इसके बाद में इसमें बादाम ऐड करेंगे। अब हम बादाम को लो हीट पे तल लेंगे। ज़्यादा डार्क कलर आने तक इसको नहीं तलना है, बस इसका हल्का सा कलर चेंज होने तक तल लेंगे। जैसे ही बादाम का हल्का सा कलर चेंज होगा, हम इसको निकाल लेंगे। तो ये देखिए, ये जो बादाम है, इसका जो कलर है वो हल्का सा अब चेंज हो गया। अब हम इसको निकाल लेंगे अच्छे से, इस तरह से चम्मच से छान कर निकाल लेंगे। अब हम सेम घी में और थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा सा गोंद ऐड करते जाएँगे और इसको भी तल कर निकाल लेंगे। घी को हम मीडियम हीट पे गरम करेंगे और इसके बाद में जैसे ही घी गरम हो जाएगा, इसमें अब हम गोंद ऐड करते जाएँगे। तो थोड़ा थोड़ा सा गोंद लेंगे और घी में ऐड करेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से ये जो गोंद है फूलना शुरू हो जाता। इस तरह से यानी कि ये फ्लफ़ी हो जाएगा। गोंद जो है अच्छे से तले जाके क्रिस्पी हो जाना। ये देखिए, इस तरह से क्रिस्पी और फ्लफ़ी हो जाना। जब गोंद इस तरह के हो जाएँगे तो हम निकाल लेंगे इसको। तो ये देखिए, अब हम दूसरा बैच भी बिल्कुल इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। जैसे ही ये फ्लफ़ी हो जाएँगे हम इसको निकाल लेंगे। अच्छे से अलट पलट करके इसको इस तरह से फ्राई कर लेना है। अब ये तले हुए गोंद बिल्कुल तैयार है। ये देखिए इस तरह के हो जाना गोंद।
तो अब हम ये गोंद को पीस कर इसका पाउडर बना के रेडी करके रख लेंगे। और ये जो तले हुए बादाम है, इसको भी हम कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे। बिल्कुल पाउडर नहीं बनाएँगे थोड़ा थोड़ा सा, यानी कि हम इसके मोटे मोटे टुकड़े भी रखेंगे, बिल्कुल पाउडर नहीं, कोर्सली ग्राइंड करना है। और ये लेंगे हम काली मिर्च पाउडर आधा टीस्पून, सौंठ का पाउडर आधा टीस्पून, और ये है जायफल का पाउडर आधा टीस्पून, कलौंजी लेंगे आधा टीस्पून, इलायची पाउडर आधा टीस्पून। तो ये सभी चीज़ें हम जब हलवा बनता जब इसमें ऐड करेंगे, यानी कि हलवा बनते सो दौरान में इसमें ऐड करना है ये। ये देखिए इस तरह से गोंद का जो तले हुए गोंद है इसका पाउडर इस तरह का बना के रेडी करके रख लेना है। और बादाम का भी पाउडर इस तरह से बना लेना है, कोर्सली करना है इसको, ज़्यादा बिल्कुल बारीक नहीं करेंगे। तो जिस कढ़ाई में गोंद फ्राई करके निकालिए थे, जो बाकी का घी बच गया था, अब हम उसी के अंदर ये जो घिसा हुआ खोपरा है वो ऐड करके तल लेंगे। जिस कढ़ाई में गोंद फ्राई करके निकाल लिए थे तो उसमें जो बचा हुआ घी था वही घी में अब हम ये घिसा हुआ खोपरा डालेंगे। अब ये खोपरे को अच्छे से भून लेना है। इसका जो कलर है वो बादामी कलर में आ जाना, तो इसको ज़्यादा हम नहीं जलने देंगे, बस इसका कलर चेंज होने तक इसको अच्छे से भून लेना है। और भूनने के दौरान हम हाथ नहीं रोकेंगे बिल्कुल भी, अगर हाथ रोक देंगे तो फिर ये जो खोपरा है जलना शुरू हो जाता। तो इस तरह से हम कंटिन्यू चम्मच से हिलाते ही जाएंगे। तो ये देखिए ये जो खोपरा है अब अच्छे से भुने गया। इसको अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और साथ में ही अब हम फ्लेम भी ऑफ़ कर लेंगे। अब ये भुना हुआ खोपरा बिल्कुल तैयार है, इस तरह से भून कर रख लेना है। तो ये सभी चीज़ें रेडी कर लेने के बाद में अब हम चाशनी बना के तैयार कर लेंगे हलवे के लिए। इसके लिए शक्कर लेंगे हम 250 ग्राम और पानी ऐड करेंगे एक गिलास। तो शक्कर आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर ले सकते। फ्लेम ऑन करेंगे और इसको पकने के लिए रख देंगे 20 से 25 मिनट के लिए। और थोड़े से हम इसमें ज़ाफ़रान की काड़ियाँ भी ऐड करेंगे, अच्छे से मिला लेंगे और पकने के लिए रख देंगे अब ये। और इसकी बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं बनाना है, बस इसको 20 से 25 मिनट के लिए पकाकर हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। यानी कि इसमें हल्का सा गाढ़ापन आना शुरू हो जाने के बाद में ही हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। तो ये देखिए 20 से 25 मिनट तक इसको अच्छे से हमने पका लिया था। अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। ये जो चाशनी है बिल्कुल तैयार है। अब इसको अब हम एक साइड में रख लेंगे।
अब हम एक पैन को गरम कर लेंगे और इसमें घी ऐड करेंगे पाँच टेबलस्पून। एक टेबलस्पून खसखस ऐड करेंगे। अब ये खसखस को हम कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे। ये है गेहूँ का आटा 250 ग्राम लेंगे। अब ये गेहूँ के आटे को अच्छे से भून लेना है। इसका जो कलर है बादामी कलर में आ जाना, बिल्कुल कलर इसका चेंज हो जाना। तो इसको हम भूनेंगे लो हीट पे, जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं होता, जब तक ये भून लेना है। और ये गेहूँ का आटा जो है भूनने के दौरान में अगर ज़रूरत पड़ी तो हम थोड़ा सा इसमें घी भी ऐड करते जाएंगे। तो ये देखिए, ये जो आटा है अब अच्छे से भुने गया। अब हम इसमें पीसा हुआ बादाम का जो पाउडर है वो ऐड करेंगे। अब गोंद का पाउडर ऐड करेंगे। गोंद का पाउडर ऐड करने के बाद में अब हम इसमें कलौंजी, सौंठ, जायफल पाउडर, काली मिर्च पाउडर और इलायची पाउडर, ये सभी चीज़ें एक साथ में ऐड कर लेंगे इसमें। साथ में ही भुना हुआ खोपरा भी ऐड करेंगे। अब अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद में पाँच मिनट के लिए भून लेंगे ये। और जब पाँच मिनट हो जाएंगे हम इसमें ये जो चाशनी पका के तैयार कर लिए थे वो ऐड करेंगे। तो ये देखिए, पूरी की पूरी चाशनी इसमें ऐड कर लेना है। अच्छे से मिला लेंगे अब ये। तो फिर से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे अब ये। और पाँच मिनट तक इसको अच्छे से पका लेने के बाद में हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो ये देखिए, अब ये Gondh Aur Badam Ka Halwa बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे।
और इसको स्टोर करके रख सकते एक महीने के लिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता ये। और ये जो गोंद बादाम का हलवा है, इसको हम रोज़ाना दूध के साथ में दो चम्मच ले सकते। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए, काफ़ी टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। और इसको हम लोग गार्निश कर सकते बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स के साथ में या फिर जो भुना हुआ खोपरा है, उसके साथ में भी आप लोग इसको इस तरह से गार्निश कर ले सकते जैसे आप लोगों की पसंद हो। गार्निश अगर नहीं भी करना है तो ये स्किप कर सकते। और रेसिपी देखने के बाद में अगर अच्छी लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।